हम लोग सीखेंगे कि यहाँ पर जो shooting star like candle pattern बन चुका है, क्या इसके बाद एक बड़ा फॉल देखने को मिल सकता है क्या और उसके पीछे का कंप्लीट लॉजिक क्या है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं निफ्टी का एनालिसिस। अभी आपके सामने मैंने निफ्टी का स्पॉट का डेली का चार्ट लगाया हुआ है। अगर आप देखोगे तो जैसा मैंने आपको एक्सप्लेन किया हुआ था, मार्केट ने एक अपसाइड का ट्रेंडी मोमेंटम दिखा दिया और फिर उसके बाद मार्केट जो है वो एक रेंज बाउंड मोमेंटम में चल रहा है। रेंज बाउंड मोमेंटम में being as a option buyer हम लोगों को एक बड़ा टारगेट चाहिए, तो वहां पे बड़ा मोमेंटम कब स्टार्ट हो सकता है इसको समझने की कोशिश करते हैं। आज के सिंगल कैंडल का अगर हम लोग एनालिसिस करते हैं तो मार्केट अच्छे खासे गैप अप के साथ ओपन हुआ था। कल के वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ था कि मार्केट इस इंपॉर्टेंट लेवल के ऊपर निकलेगा तो हम लोगों को एक अपसाइड का मोमेंटम देखने को मिलेगा, जो मार्केट जो है वो 19,500 लेवल के करीब जा सकता है। कल के वीडियो में मैंने इन डिटेल आपको ये सभी बातें बताई हुई थी, आप वहां पर जाके कल के वीडियो में क्रॉस चेक करके देख सकते हो। अभी कल के दिन मार्केट में एक बड़ा मोमेंटम कब आ सकता है, यहाँ पे आज के दिन अगर आप देखोगे तो ऊपर की साइड में अच्छे खासे सेल के पोजीशन बन चुके हैं, जिसका कंफर्मेशन हमें ओपन इंटरेस्ट के डेटा में भी मिल रहा है। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है आज के दिन का लो, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने मॉर्निंग सेशन में जिन्होंने भी यहाँ पर मार्केट ऊपर जाते समय बाय के पोजीशन बनाए रहेंगे, मोस्ट ऑफ द लोगों का स्टॉप लॉस जो है वो 19,400 के नीचे का रहेगा, क्योंकि यहाँ पर 19,400 ओपन इंटरेस्ट के हिसाब से one of the highest open interest वाला लेवल निकल के आ रहा है पुट की साइड में, तो वो एज ए सपोर्ट की तरह काम करेगा। तो कल के दिन मार्केट जैसे इस लेवल के नीचे आ जाएगा, हम लोगों को एक अच्छा डाउन साइड का ट्रेड मिलेगा मॉर्निंग सेशन में, जहां पे हम लोग 19,400 का जो पुट है उसको यहाँ पर बाय कर सकते हैं। उसको बाय करने के बाद हमारा जो स्टॉप लॉस निकल के आएगा 20 से 25 पॉइंट का यहाँ पर स्टॉप लॉस लगा देंगे और प्रीवियस डे का जो क्लोजिंग हम लोगों को मिल चुका है ये हम लोग इसको टारगेट की तरह कंसिडर करेंगे। तो हम लोगों के लिए ये one of the high probability वाला अपॉर्चुनिटी रहेगा। मार्केट जो है वो मार्केट आपको क्लियर कर दिखाई दे रहा है कि एक रेंज बाउंड जोन में फंसा हुआ है, तो यहाँ पर बड़े टारगेट के लिए हम लोगों को वेट नहीं करना है, हम लोगों को जो भी टारगेट मिलेगा वहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करना है और रिमेनिंग क्वांटिटी को हम लोगों को ट्रेलिंग स्टॉप लगा देना है, क्योंकि मार्केट कभी भी रिवर्स होने की हाई प्रोबेबिलिटी रहती है। इस केस में हम लोगों को अपसाइड का मोमेंटम दोबारा कब रिज्यूम होता हुआ दिखाई देगा, जब मार्केट 19,500 का जो लेवल है उसके ऊपर जाके सस्टेन होगा तभी अपसाइड का मोमेंटम देखने को मिलेगा। उस केस में हम लोग 19,500 का जो कॉल है वो 19,500 के कॉल को यहाँ पर बाय कर सकते हैं। इसको बाय करने के बाद हमारा स्टॉप लॉस यहाँ पे 20 से 25 पॉइंट का लगे रहेगा और ऊपर की साइड में बड़ा टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। एक पॉइंट मैं आपको बताना चाहता हूँ, कौन सा भी रेजिस्टेंस लेवल रहने दो, वो रेजिस्टेंस लेवल स्ट्रॉन्ग कब रहता है, जब फर्स्ट टाइम मार्केट उसको टच करने के लिए जाता है तो वहां से एक बड़ा रिवर्सल हम लोगों को देखने को मिलता है। सेकंड टाइम में अगर मार्केट उस लेवल को टच करने के लिए जाता है और रिवर्सल का जो स्ट्रेंथ है वो थोड़ा कम रहता है, तो इस लो से हायर लो मार्केट बना देता है और थर्ड टाइम मार्केट इस लेवल को टच करने के बाद एक लोएस्ट हायर लो और एक लगा देगा। तो जैसे ही मार्केट में इस लेवल का ब्रेकआउट मिलेगा, एक बड़ा ब्रेकआउट हम लोगों को देखने को मिल सकता है। उसी तरीके का स्ट्रक्चर यहाँ पर डेवलप होते जा रहा है। इनिशियली मार्केट ने फर्स्ट टाइम इस लेवल को टच किया, फिर मार्केट नीचे चला गया। सेकंड टाइम जब मार्केट ने इस लेवल को टच किया तो उसके बाद ज़्यादा नीचे नहीं गया, मतलब इस प्रीवियस लो को मार्केट निकल नहीं पाया और एक हायर लो बनाया। अभी थर्ड टाइम मार्केट ने इस लेवल को टच किया हुआ है और यहाँ से मार्केट नीचे आ चुका है। अगर इसी लेवल को मेंटेन करते हुए मार्केट इस जोन को मेंटेन रखता है और फिर उसके बाद इस हाई को मार्केट निकलता है तो एक बड़ा ब्रेकआउट हम लोगों को देखने को मिल सकता है। इसके लिए हम लोगों को तैयार रहना है। कल के दिन अच्छा खासा मोमेंटम मार्केट में एक्सपेक्टेड है। एक्सपायरी के एक दिन पहले ही बड़ा जैकपॉट भी हम लोगों को मिल सकता है। इस जैकपॉट के लिए आपको तैयार रहना है। जब मार्केट 19,500 के ऊपर रहेगा तो एक्सपायरी के एक दिन पहले ही जैकपॉट ट्रेड हमको मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर रेंज बाउंड जोन में जितना भी लोगों ने ऑप्शन राइटिंग के पोजीशन इस लेवल, इस कैंडल के ऊपर, इस कैंडल के ऊपर या आज के क्लोजिंग सेशन में बनाए रहेंगे, वो सब लोग फिर वहां पर ट्रैप हो जाएंगे और एक बड़ा मोमेंटम देखने को मिलेगा। अभी देख लेते हैं कि इंट्राडे का चार्ट हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। अभी आपके सामने मैंने 15 मिनट का चार्ट लगाया हुआ है। 15 मिनट के चार्ट में आपको क्लियर कट दिखाई दे रहा है। इनिशियली मार्केट ने अपसाइड का मोमेंटम दिखा दिया और फिर मार्केट ने एक डाउन साइड का भी मोमेंटम दिखा दिया है। तो हम लोगों को यहाँ पे कुछ खास लेवल नहीं मिल रहा है। जो लेवल मैंने आपको डेली चार्ट के ऊपर बनाया हुए है उसी लेवल को हम लोग कल के दिन इंट्राडे में यूज करेंगे और जैसे ही बेस्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी आएगा अपने इस फ्री वाले चैनल में मैं अपडेट कर दूंगा, जिसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है। अभी देख लेते हैं कि bank nifty का सिनेरियो हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। bank nifty का प्राइस एक्शन जो हम लोगों को स्पॉट के ऊपर दिखाई दे, दिखाई दे रहा है वो as compare to the Nifty थोड़ा अलग दिखाई दे रहा है। हम लोगों को bank nifty और निफ्टी को सिंक करना आना चाहिए। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो पिछले तीन दिनों से मार्केट में एक बेरिश डाउन साइड का मोमेंटम हो रहा है। ये अपसाइड का जो अप मोमेंटम हुआ था ट्रेंडी मार्केट का, उसका एक करेक्शन का फेज चल रहा है और जब भी करेक्शन के फेज में हम लोगों को कोई भी ट्रेड मिलता है, हम लोगों को स्मॉल टारगेट के लिए उसको होल्ड करना पड़ता है और स्मॉल टारगेट के बाद प्रॉफिट बुक करना पड़ता है पड़ता है। जब भी मार्केट में एक बड़ा मोमेंटम स्टार्ट हो जाएगा, वो एक रिट्रेसमेंट का वेव कंप्लीट हो जाने के बाद फिर से एक मार्केट में इंपल्स वेव स्टार्ट होगा, तभी बड़ा मोमेंटम हम लोगों को देखने को मिलेगा। अभी कल के दिन किस तरीके से ट्रेड करना है इसको समझने की कोशिश करते हैं। आज के दिन का अगर ओवरऑल सिनेरियो आप देखोगे तो यहाँ पे हम लोगों को क्लियर कट दिखाई दे रहा है कि मार्केट में सेलर जो है वो हावी हो रहे हैं, क्योंकि हम लोगों को जो है एक बॉडी जो है वो बड़ा बॉडी देखने को मिल चुका है। तो कल के दिन के लिए हम लोगों को डेली चार्ट के ऊपर ज़्यादा कुछ प्रोमिनेंट लेवल नहीं मिल रहे हैं। जैसा मैंने आपको कल के वीडियो में एक्सप्लेन किया हुआ था कि नीचे की साइड में मार्केट में मैक्सिमम रिट्रेसमेंट कब तक का पॉसिबल है, ये चौवालीस के लेवल का मैक्सिमम रिट्रेसमेंट पॉसिबल है। यहाँ पे मार्केट ने मल्टीपल बार रेजिस्टेंस लिया हुआ था। जब भी मार्केट में यहाँ पर इस मल्टीपल बार रेजिस्टेंस के लेवल को मार्केट ब्रेक करता है तो नेक्स्ट टाइम जब मार्केट इस लेवल पर आता है तो वो एज ए सपोर्ट की तरह एक्ट होता है। वहाँ से मार्केट जो है वो बाउंस बैक देने की प्रोबेबिलिटी रहती है। इसी कंसेप्ट को हम लोग टेक्निकल लैंग्वेज में बोलते हैं support become resistance, resistance become support वाला कंसेप्ट। बस इसी कंसेप्ट को आपको यहाँ पर फॉलो करना है। अभी कल के दिन बेस्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी कहाँ पे मिलेगा ये समझने के लिए 15 मिनट चार्ट के ऊपर जाना पड़ेगा। अभी आपके सामने मैंने 15 मिनट का चार्ट लगाया हुआ है, तो यहाँ पर हम लोगों को एक इंपॉर्टेंट लेवल मिल रहा है। मार्केट इस लेवल के करीब कहीं पे भी ओपन हो जाता है या इस जोन में ओपन हो जाता है तो यहाँ से मार्केट जो है वो एक रिवर्सल देने की हाई प्रोबेबिलिटी दिख रही है। तो उस केस में हम लोग मार्केट में जो है वो पैंतालीस हज़ार का पुट है उसको बाय कर सकते हैं। इसको बाय करने के बाद हमारा जो स्टॉप लॉस निकल के आएगा, यहाँ पर जो भी कुछ स्विंग हाई बनेगा हम लोग स्टॉप लॉस की तरह कंसिडर करेंगे या फिर साठ से सत्तर पॉइंट का हमारा स्टॉप लॉस रहेगा। आज का जो क्लोजिंग प्राइस हम लोगों को मिल चुका है, ये क्लोजिंग प्राइस इस ट्रेड में हमारा टारगेट प्राइस रहेगा। ये one of the high probability वाला ट्रेड रहेगा। मार्केट में कल के दिन अपसाइड का मोमेंटम इमीडिएटली पॉसिबल है क्या? तो इमीडिएटली पॉसिबल नहीं है। अगर बहुत बड़ा गैप अप हो जाता है तभी मार्केट में सेंटीमेंट चेंज हो जाएगा। तो हम लोगों को यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन भी मिल रहा है, उस ट्रेंड लाइन को हमें मार्क करके रखना पड़ेगा कि मार्केट में इस ट्रेंड लाइन के ऊपर अगर मार्केट निकलेगा तो मार्केट का सेंटीमेंट बायस चेंज हो जाएगा। पहला पॉइंट यहाँ पर क्या निकल कर के आ रहा है कि जो ट्रेंड लाइन को मार्केट में मल्टीपल बार टेस्ट किया हुआ है उस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट दिखाई दे रहा है। प्लस मार्केट अगर पैंतालीस हजार के ऊपर सस्टेन होता है तो यहाँ पर जितने भी लोगों ने सेल के पोजीशन बनाए रहेंगे फिर वो लोग ट्रैप हो जाएंगे और उनके ट्रैपिंग के बाद मार्केट में शॉर्ट कवरिंग का अपसाइड का मोमेंटम देखने को मिल सकता है। जिस मोमेंटम में मार्केट एक बड़ा अपसाइड का ट्रेड अपसाइड का मोमेंटम कब दिखा देगा, जब मार्केट इस डबल टॉप जैसे स्ट्रक्चर को ब्रेक करेगा तो मार्केट में बड़ा अपसाइड का मोमेंटम दिखाई देगा, क्योंकि इसी पॉइंट से मार्केट में एक बड़ी गिरावट हम लोगों को देखने को मिल चुकी है। तो अच्छे खासे सेल के पोजीशन यहाँ पर बन चुके हैं। तो हम लोग वेट करेंगे कि इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करने के बाद इस रेजिस्टेंस लेवल को अगर मार्केट ब्रेक करके निकालेगा तो यहाँ पे बाइंग का अपॉर्चुनिटी क्रिएट हो जाएगा। तो मार्केट ये वाला जो गैप यहाँ पर बनाया हुआ है ये गैप फिल करने के लिए मार्केट ऊपर आ सकता है। तो ये one of the best trading opportunity रहेगा, तो इसके ऊपर हम लोग फोकस बनाते हुए रखेंगे। मार्केट में डाउन साइड का मोमेंटम जो बन चुका है वो डाउन साइड के मोमेंटम में अभी नीचे की साइड में प्राइस एक्शन बन के बनने तक वेट करना पड़ेगा। जब मार्केट में यहाँ पर प्राइस एक्शन बनेगा तो ओपन इंटरेस्ट डेटा के साथ क्लब करके फिर उसका डिसीजन ले लेंगे। मार्केट अगर इन बिटवीन जोन में ओपन हो जाता है तो यहाँ पर रेंज बाउंड रहेगा, तो इसको टाइम बीइंग के लिए आप ट्रेड करना मत प्रेफर कीजिए। मार्केट में जब हाई प्रोबेबिलिस्टिक अपॉर्चुनिटी आएगा तभी हम लोग ट्रेडिंग का डिसीजन ले लेंगे। ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो इसको लाइक कीजिए और अपने YOUTUBE चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.